नमस्कार दोस्तों, study with देव YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। रेलवे नर्सिंग बम्पर भर्ती आपके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है, यही मानकर आपको चलना है। दोस्तों, आरआरबी STAFF NURSE या NURSING OFFICER की भर्ती बहुत जल्द, यानी कि कुछ ही पलों में किसी भी सेकंड आपकी भर्ती आ सकती है। इससे पहले एक वीडियो में मैं रेल मंत्री जी का बयान भी सुनवा चुका हूँ, जिसमें बताया उन्होंने कि लगभग डेढ़ लाख पदों पर भर्तियाँ आने वाली हैं, जिसमें आपका पैरामेडिकल यानी कि STAFF NURSE भी शामिल रहने वाला है। तो दोस्तों, कितनी भर्तियाँ आएगी और कुछ क्या प्रूफ है जो मैं बताने जा रहा हूँ, जिनसे मैं बोल रहा हूँ कि किसी भी समय, मतलब किसी भी समय आपकी वैकेंसी आ सकती है। आचार संहिता से पहले किसी भी पल हो सकता है आज ये वीडियो आप अभी देख रहे हो, इसके 10 मिनट बाद वैकेंसी आ जाए, या ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ उससे एक मिनट पहले रिकॉर्ड कर रहा हूँ और रिकॉर्ड करने के बाद, अपलोड करने के बाद पब्लिश होने से पहले वैकेंसी आ जाए तो उसका मैं नहीं बोल सकता, लेकिन किसी भी पल आरआरबी NURSING OFFICER की वैकेंसी आ सकती है। तो दोस्तों, कितने पदों पर वैकेंसी आएगी इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ और क्या क्या डिटेल बता रहा हूँ, जिनसे मैं बोल रहा हूँ कि वैकेंसी किसी भी टाइम पर आ जाएगी, तो सारे प्रूफ दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले अगर बात करते हैं डिपार्टमेंट का नाम, तो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड रहने वाला है। STAFF NURSE की वैकेंसी रहेगी, लगभग 1200 प्लस पदों पर वैकेंसी यहाँ पर होगी। जीएनएम, बीएससी नर्सिंग और एमएससी नर्सिंग वाले इस पर फॉर्म भर पाएँगे। साथ ही अगर बात करें एज लिमिट की, तो 21 साल से लेकर 40 साल इसमें एज लिमिट आपकी रहने वाली है। नेक्स्ट इसमें जो बात करते हैं अपन, प्रोसेस क्या रहेगी। हायरिंग प्रोसेस सिर्फ और सिर्फ केवल एक एग्ज़ाम होगा, उसी के बेस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। ऑनलाइन मोड पर आपके फॉर्म भराए जाएँगे। ऑल इंडिया आपकी जॉब लोकेशन रहेगी। केवल और केवल इंडियन सिटीजन इसके लिए फॉर्म भर पाएँगे। कंट्री इंडिया। सिलेक्शन प्रोसीजर बता चुका हूँ, हायरिंग प्रोसेस, प्रोसेस या सिलेक्शन प्रोसेस एक ही होता है, रिटन एग्जामिनेशन। और इसकी official website Indian railway dot G O V dot in. अगर हम बात करते हैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो ऊपर बात ही पहले कर चुके हैं कि G N M, B S C nursing और कोई भी रिलेवेंट कोर्स है, जो भी पैरामेडिकल भी आएँगे तो उसमें सारे कोर्सेज आप जो भी एलिजिबल हैं वो उसमें लिखा आ जाएगा नोटिफिकेशन। लेकिन अगर जी एन एम और बी एस सी नर्सिंग कर रखी है तो आपको कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। लगभग 1200 पोस्टों पर वैकेंसी आने वाली है। इसी के साथ साथ यहाँ पर एज लिमिट में पहले बता चुका हूँ, 21 साल से 40 साल आपकी एज लिमिट रहेगी। जो एज लिमिट, एज में रिलैक्सेशन जो मिलेगा, एस सी एस टी को 5 साल का, ओ बी सी को 3 साल का, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को 10 साल का और P W D O B C को 13, P W D S C S T को 15 और एक्स सर्विसमैन को 5 साल का एक्सपीरियंस छूट मिलने वाली है। अगर सैलरी की मैं बात करूं यहाँ पर, तो लगभग सैलरी आपकी 60,000 के अराउंड आपकी यहाँ पर कंप्लीट सैलरी रहेगी, सारे भत्ते उत्ते मिलाकर, क्योंकि इसमें चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये आपका बेसिक पे रहने वाला है और उसी के आधार पर जो भी अलाउंसेस मिलेंगे उसी के आधार पर मिलने वाले हैं। तो दोस्तों ये वीडियो में कंप्लीट जानकारी मैं दे रहा हूँ। अगर आपको फॉर्म भरना है तो फॉर्म भरने के लिए S C S T, S C S T candidate के लिए जो फीस लगेगी वो ढाई सौ रुपये लगेगी। O B C, general, E W S इन सभी कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये यहाँ पे फॉर्म फीस लगने वाली है। लेकिन दूसरी जो अच्छी बात यह है कि इसकी जो फॉर्म फीस है S C S T candidate की कंप्लीट ढाई सौ के ढाई सौ वापस रिफंड हो जाती है। एस इसके अलावा ओ बी सी, जनरल और ई डब्ल्यू एस की पचास रुपये काट कर पचास रुपये काट कर साढ़े चार सौ रुपये आपको रिटर्न कर दिए जाते हैं। तो ये यहाँ पर फीस सारी रिटर्न हो जाती है। दोस्तों अब बात करते हैं कि किस बेस पर बोल रहा हूँ कि वैकेंसी किसी भी समय आ सकती है। जैसा कि आप सभी को पता है, आरआरबी ने एक कोरिजेंडम जारी करा है जो पाँच पॉइंट और पाँच इसमें डिटेल सी ई एन, यानी कि जो वैकेंसी जब भी रेलवे जारी करता है वो इसी नाम से रेलवे जारी करता है। जैसे पहली वैकेंसी 2024 की तो ये इन्होंने इस नाम से दे दी। अब जो सेकंड वैकेंसी आएगी वो अपनी इसी की आने वाली है, इसकी पैरामेडिकल से रिलेटेड आएगी, जिसका नाम रहेगा सेंट्रल 2024। आपको मैं बता दूं नोटिस क्रमांक जो रहने वाला है इस प्रकार से आपका नोटिस क्रमांक रहेगा। जब वैकेंसी आएगी तब आप मिला लेना। इस वीडियो को भी मैं बताऊंगा आपको और अभी बता रहा हूँ इस नाम से आपका नोटिस क्रमांक रहने वाला है। नोटिस जल्द ही जारी होने वाला है। तो दोस्तों इस चीज़ का अवश्य ध्यान रखें। ये है एएलपी की वैकेंसी के ऊपर असिस्टेंट लोको पायलट का जो नोटिफिकेशन पब्लिश हो चुका है, जिसके फॉर्म भी फिलहाल चल रहे हैं। उसमें पहले क्या था, एज में छूट नहीं दी थी, लेकिन अब तीन साल की उन्होंने छूट दे दी है, अट्ठारह से तैंतीस साल वाले भर सकते हैं। बाकी इसमें ये अलग अलग आप छूट के अकॉर्डिंग देख सकते हो। रेलवे का जो रूल लगता है पाँच साल का, दस साल का, ठीक है। तो ये तो हो गई इसमें नोटिफिकेशन। अब ये नोटिफिकेशन दिखाने का मतलब एएलपी का नोटिफिकेशन है ये। ये नोटिफिकेशन दिखाने का मतलब है कि railway department, railway board active हो चुका है। Back to back vacancy notification सब चीज़ें जल्दी जल्दी कर रहा है, क्योंकि रेल मंत्री जी ने बताया था कि जल्द ही आपको डेढ़ लाख की भर्ती देखने को मिलने वाली, डेढ़ लाख पदों पर, जिसमें एनटीपीसी होगा, ग्रुप डी होगा, एलपी होगा, टेक्नीशियन होगा, इसके अलावा पैरामेडिकल स्टाफ होंगे, सारे स्टाफ उसमें कंसिडर किए जाएंगे जो उन्होंने पहले बता दिया है। इसके अलावा आज ही की डेट में जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसी दिन की बात है ये, यानी कि तीस तारीख की बात है। तीस तारीख को एक और नोटिफिकेशन जारी हुआ था, जो किसकी तरफ से हुआ था, ये भी आरआरबी की तरफ से ही जारी हुआ था। इसमें क्या लिखा हुआ है, इसमें ये जो एलपी की वैकेंसी आई है, जिसके फॉर्म फिलहाल चल रहे हैं असिस्टेंट लोको पायलट की, जिसको आरआरबी ही करवाती है, वो वैकेंसी आई थी, उसकी एग्ज़ाम डेट भी इन्होंने पब्लिश कर दी। क्योंकि आप सभी को पता हो बिहार, बिहार, उत्तर प्रदेश, सभी जगह लगातार दंगे प्रसाद किए जा रहे हैं, स्टूडेंट्स धरना दे रहे हैं। धरने की वजह से ये सब चीज़ें हो रही है कि रेलवे अपने अपनी हरकतों में जल्दी जल्दी काम कर रहा है। तो सी बी टी वन जो है इनका एल पी वालों का जून और अगस्त में हो जाएगा। तो इसी को ध्यान में रखते हुए अगर आपकी पैरामेडिकल की या STAFF NURSE की वैकेंसी आती है तो उनका भी एग्ज़ाम जून या अगस्त में करवा लिया जाएगा, क्योंकि पैरामेडिकल और मेडिकल वाले स्टूडेंट्स और एलपी में काफ़ी अंतर होता है, तो उनको एक साथ करवाने में उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो जून के अराउंड जून जुलाई में आपका एग्ज़ाम करवा लिया जाएगा। इस टाइम शेड्यूल के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर देख सकते हो, जून और अगस्त 2000 इनके बीच में कभी भी एग्ज़ाम करवाया जा सकता है, क्योंकि आपका एक एग्ज़ाम होगा और कम स्टूडेंट्स फॉर्म भरेंगे। इसी के साथ अगर बात करते हैं सी बी टी टू जो एल पी वालों का होगा वो सितंबर में, यानी कि अगर एल इसकी वैकेंसी जल्दी ही आ जाएगी, आते ही सबसे पहले पैरामेडिकल को निपटाया जाता है, क्योंकि इनमें स्टूडेंट्स कम होते हैं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब एलपी का दिसंबर तक करवाने की इन्होंने बोला है, तो आप अगर STAFF NURSE के लिए या NURSING OFFICER के लिए अप्लाई करते हो तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अक्टूबर या अक्टूबर से पहले करवा लिया जाएगा। तो इस बात का आप अवश्य ध्यान रखें। एक और नोटिफिकेशन जो इंडियन रेलवे ने जारी करा था, जिसमें किसके बारे में बता रखा है, देखो इसमें बता रखा है कि advance notice regarding centralise employment notification, जो centralise employment notification recruitment of the technician, technician की वैकेंसी आने वाली, इसके लिए इन्होंने एडवांस नोटिस उनतीस एक को ही दे दिया था, क्योंकि स्टूडेंट्स मांग कर रहे थे लगातार कि हमें इसकी वैकेंसी चाहिए, टेक्नीशियन की वैकेंसी चाहिए। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए रेल इंडियन रेलवे ने पहले से एडवांस नोटिस दे दिया कि आप फालतू में गलत तोड़फोड़ ना करें, नुकसान ना करें, आपके लिए जल्द ही नोटिफिकेशन मिल जाएगा, तो आप थोड़ा सा शांति बनाए रखें। इन्होंने बताया था कि 20 जनवरी से एलपी के फॉर्म चल रहे हैं और टेक्नीशियन के फॉर्म जल्दी स्टार्ट करवा दिए जाएंगे। तो ये सारे नोटिफिकेशन थे जो रेलवे ने जारी करे हैं, जो मैंने आपको एक एक करके सारे बता दिए। जून और जुलाई के आसपास आपका एग्ज़ाम STAFF NURSE का करवा लिया जाएगा। मैं अकॉर्डिंग टू एलपी के एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ, क्योंकि एलपी में आईटीआई वाले स्टूडेंट्स अप्लाई कर पाते हैं, तो STAFF NURSE वालों में अलग हो जाते हैं, तो उनमें स्टूडेंट्स का कोई लफड़ा नहीं रहेगा। तो एक साथ इनको कंडक्ट करवा लिया जाएगा। लगभग 1200 पदों पर ये वैकेंसी जारी होने वाली है, जो 1200 से ज़्यादा ही होंगे, 1200 से कम नहीं रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में एक प्यारा सा कमेंट करना। वीडियो को अगर चैनल पर नए हो तो लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सॉरी वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करना, और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर।